हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे। आज की यह वीडियो कोर्ट शिष्टाचार मतलब COURT Room Etiquette के बारे में है। चलिए ज़्यादा समय बर्बाद न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। Appear in court room with proper dress code. हमें COURT Room में सही ड्रेस कोड में ही जाना चाहिए। अराइव ऑन टाइम, हमें COURT Room में समय पर पहुँच जाना चाहिए। Put your mobile on silent mode before entering the court room. हमें COURT Room में प्रवेश करने से पहले अपने मोबाइल को साइलेंट पर कर देना चाहिए। Avoid repeated entrances and departures in court room. हमें COURT Room में बार-बार प्रवेश और प्रस्थान से बचना चाहिए। Addressing to the जज must be in a proper respectful manner. हमें जज को सम्मानजनक तरीके से संबोधित करना चाहिए। Don't interrupt others when they are presenting their case. जब दूसरे लोग अपने केस पर जजेस से मामला प्रस्तुत कर रहे हों तो हमें उन्हें बीच में नहीं टोकना चाहिए। Stand up from your seat when the जज enters and exits the court room. जब जज COURT Room में प्रवेश करें और बाहर निकलें तो हमें अपने स्थान से उठना चाहिए। Do not take any food or drink into the court room. हमें COURT Room में अपने साथ कोई भी खाने पीने का सामान नहीं ले जाना चाहिए। ऑडियो और visual recording of court proceedings is strictly prohibited. Court room की ऑडियो या विजुअल रिकॉर्डिंग सख्त वर्जित है। Smoking and alcohol are strictly prohibited in the court premises. Court room में धूम्रपान और शराब सख्त वर्जित है। Should take permission to leave if there is a case in another court. किसी अन्य न्यायालय में मामला होने पर जाने की अनुमति लेनी चाहिए। Submitting all concerns and remarks to the bench and not to the opposing counsel. हमें अपने केस से जुड़ी कोई भी एप्लीकेशन या अपना कोई रिमार्क जज को ही देना चाहिए, न कि विरोधी वकील को। उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आए होगी। अगर आप COURT Room से जुड़ी कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। जाते-जाते वीडियो को लाइक भी कर दें।